हैलो दोस्तों कहां है आप सब मैं आ गई रश्मी आपके सामने फिर एक नया वीडियो लेके और आपको कुछ सिखाने और आपसे कुछ सीखने आपके कॉमेंस का बहुत इंतजार रहता है प्लीज हमें कॉमेंस बौक्स में कॉमेंस करके कुछ सिखाईए और कुछ बताईए तो आज मैं आपको इस फूट प्रोसेसर की वीडियो लेके आई हूँ, इसमें मैं आपको बताऊंगे बिहार यूपी की जो फेमस लिट्टी है, उसके प्रिप्रेशन कैसे होती है, वो सत्तू का मसाला की सतरह तयार करते हैं, और आटा की सतरह गूतते हैं, तो उसके बारे मे बताऊंगे, तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं, सबसे पहले में ये में जो है मिडल पार्ट का इसे लगाऊंगे, उसके बाद ये जो ब्लेड है, ये देखिए, इस तरह से, इसे लगाऊंगे, क्योंकि सबसे पहले प्याज अधरक लशन मिर्ची और धन्यापत्ती को हम लगा देंगे, और फिर इस जक्तन को इस तरह से मार्क बना हुआ है, मार्क पे हम इसे बठाते हुए अच्छी तरह से लॉक करेंगे, यहां पे करेंगे, यहां एक कट से आवाज आएगी, तभी ये लॉक होता है, ये देखिए, हो गया, अब हम इसे खोल देंगे, और ओख जिसमा, अब के? यह देखें पलक जपकते ही यह तरीब 5-6 प्यास थे बड़े-बड़े वह कितनी अच्छी तरह से यह कर चुके हैं मैं दिखाती हूं आपको यह देखें कितनी बारी कटिंग हुई है क्योंकि सब्टू के मसाले में इसी तरह बारी क्यास की जरूत होती है ठीके तो मैं अब इसे फिर से लगाती हो और अब अधर्ट लेस्ट जो है वह बाकी है तो मैं उसके कटिंग यह देखें अब यह अधर्ट और यह मिर्ची है और यह लेस्ट अ इपन्याति काई यह देखें सिर्फ इतना साही खाली धनिया रह गया है इसे मैं यूँ तोड़ के डाल देती हूँ यह देखें यह सारा चीज जो है एक साथ अधरक लेशिंग मिर्चा दिनिया पत्ते कितनी अच्छी तरह से यह कट चुका है यह देखें अब मैं इसका मसाला बनाती रिखाती हूँ अब मैं सत्तू का मसाला बनाने जाने हूँ तो मैं इसमें सत्तू एड़ करती हूँ और सारा चीज एड़ करूंगे तो मैं इसमें सत्तू डालती हूँ देखिए एक दो तेन यह मैं पांच चम्मच इसमें सत्तू डाल देएँ हूँ ठीक है और यह जो पेस्ट जो मैं बनाएटी वह भी मैं इसमें डाल दोंगे सबसे फ़ले में इसमें ब्लेट लगाऊंगे यह देखिए यह जो ब्लेट है यह प्लास्टिक का है इससे सत्तू मसाला मिक्स होगा इसमें ब्लेट को लगा देती हूँ इसमें अब उसके बाद यह जो मैं प्याद वाज जो की थी प्याद रख्लैसल मिर्चा यह भी जाल दोंगे अब मैं सारी चीज़े इसमें एड कर दूंगे फिर मिक्सिंग स्कार्ट करूंगे यह निम्बू है यह मैं एक बड़ा सा निम्बू ली हूँ इसमें काफी रस है यह आजवाएं दानेंगे नमक तो टेस्ट और यह सर्सों का तेल है यह करिब दो चम्मस का लोगी इसके हैं यह होगी यह सारी चीज इसमें है अभ मैं इसका मिक्सिंग करूंगे यह डिखे यह अच्छी तरह मिक्स प्रूंज सारे मसाले में सॉखना चूका है दिखाते हूं यह दिखे है अब मैं लिट्टी बनाने के लिए आठा गुतने भी जारही हूं, वो भी इसी में गुतूंगी, इसमें यह कप मेंजरिंग कप है, wil इसमें न दूंगी 6 कप आठा हैं, काथ में मैं डाल भी हूं आठा और 20 कप दूद पानी जाएगा जिसमें हम एक कप दूद और पाणी कब पानी डालेंगे स्के इन अदर इसका हम नगा लगा लेंगे पिस्का धकन लगा लेंगे रोसेज वही है जो पहले था Okay उसी तरह से इसमें धकन को लगातोगी से इसमें अद्र कर देंगे इसमें नमक डाल देंगे, अपने टेस्ट के अनुसार, थोड़ा ओयल डालेंगे, जिसे आटा सॉंप होगा, अब पहले मैं इसे चालू करके मिक्स कर दूंगे, कि ओयल और जो नमक है वो आटे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, ओके, ओयल और आटा मिक्स हो चुका है, अब मैं इसमें दूद और पालिंट एड़ करूंगी, यह एक कब जूर दूर दूर आज़ी एक कब पानी है, इसमें में आधा पानी अभी डालूंगी, आधा पानी में बार भी देखूंगी, आटा किस तरह का हुआ है, उसके ऐड़ करूंगी, यह बचावो पाने भी डाल रेती हुँ यह बचावो पाने भी डाल रेती हुँ यह बचावो पाने भी डाल रेती हुँ अर आधी को पहले अच्छी तरह से घूतरेहुं ठोड़े पान की ओर आवसकता है इसरी बप्रोफ। ये और आटा बहुत ही तरह से ये आटा लग चुका है यह ठोड़ा सा गिला लग रहा है तो जो पहले जो मैं आटा निकाल्off के रखे थी वो ढटा थोड़ा टाइट था मैं इसमें डाल करके दोनों आटे को अच्छी तरह से मिक्स कर दे रहे हूँ यह देखिए यह गूत गया है और यह हाईजिनिक भी है क्योंकि यह बहुत सफाई से गूता गया है और बिल्कुल सॉफ्ट है बहुत अच्छी लिट्टी बनेगी इससे आप इसे अच्छी तरह से गूत सकते हैं और आज की वीडियो यहीं समाप्त करती हूं आप अपना ध्यान रखेगा बा नहीं है और आहां लोड़ से खानावी है और समाप ठाय है और आज कर नहीं से खाना। प्लॉणव. नहीं से टोत yapıyorsun यहीं से ट दूसमИों सेहरे हैं!